जय मसीह की दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है पहला शमूएल की पुस्तक, उसका सोलहवां अध्याय और उसका सातवां वचन। वचन कहता है, परंतु यहोवा ने शमूएल से कहा, उसके रूप को मत देख, न उसके कद की ऊंचाई पर ध्यान दे, क्योंकि मैंने उसको अस्वीकार किया है। क्योंकि परमेश्वर का देखना मनुष्य के समान नहीं, मनुष्य तो बाहरी रूप को देखता है, परंतु परमेश्वर हृदय को देखता है। धन्यवाद पिता परमेश्वर तेरे इस पवित्र सामर्थी वचन के लिए। यस लॉर्ड, इसीलिए तूने हमारे पत्थर के हृदय को निकालकर मांस का हृदय डाल दिया, और उस मांस के हृदय में तूने परमेश्वर अपनी वाचाओं को लिखा, अपने नियमों को लिखा, अपनी प्रतिज्ञाओं को लिखा। तूने कहा मैं अपने बच्चे को पूरी तरीके से अपने मुताबिक रचता हूं। धन्यवाद पिता परमेश्वर, तूने हमें अपने मुताबिक, और तू जानता है कि हमारा हृदय कैसा है, तू हृदय के मुताबिक हमको देखता है, तू हृदय के मुताबिक हमसे बात करता है, तू आत्मा में हमारे साथ चलता है। दोस्तों, बहुत ज़रूरी है, हम जब यीशु मसीह में हैं तो हमें हृदय से प्यार करना है, हमें हृदय से परमेश्वर के चरणों में जाना है, हमें आत्मा से परमेश्वर की आराधना करनी है, क्योंकि वही परमेश्वर को सजता है। उसी के लिए परमेश्वर आपके करीब आया है कि वो आत्मा के द्वारा आपको प्यार करे, वो आत्मा के द्वारा आपके साथ चले। दोस्तों, फारसियों को, यूनानियों को, यहूदियों को, सबको मसीह की आने की इंतजार थी। सब इंतजार कर रहे थे मसीह का, एक राजा के रूप में कि मसीह आने वाला है, हमारा राजा होगा वो। लेकिन किसी को उद्धारकर्ता की जरूरत नहीं थी। हालेलुया। लेकिन मसीह, यीशु मसीह चरनी में उसने जन्म लिया, गौशाला में उसने जन्म लिया, इस चीज की उन्हें उम्मीद नहीं थी। यीशु मसीह, यीशु मसीह पानी पे चले, उन्होंने अद्भुत चमत्कार किए, लेकिन फिर भी उन्होंने, फारिसियों ने यीशु मसीह को स्वीकार नहीं किया। एक संदेह की दृष्टि से वो देखते रहे, क्योंकि वो हृदय से नहीं देख रहे थे, वो शरीर के रूप में आंक रहे थे। वो यीशु मसीह को शरीर के रूप में, एक राजा के रूप में आंक रहे थे, लेकिन वो उनके हृदय को नहीं देख रहे थे कि वो हृदय से कितने पवित्र हैं, उनके हृदय में पूरा संसार बसा हुआ है। यीशु मसीह का हृदय कितना हमारे लिए दयालु है, कितना दया है उस हृदय में। वो नहीं देख रहे थे कि वो स्वर्ग छोड़कर जमीन पर आया हमें सुख देने के लिए। वो उस हृदय को नहीं देख रहे थे दोस्तों। लेकिन क्रूस के समय, क्रूसीफाइड होने के समय, जब लोगों ने मारा, कूटा, उनके मुंह पर थूका, उनको चप्पल जूतों से मारा, उनके हाथों पैरों में कीले चुभवा दी और उन्हें क्रूस पर लटका दिया, वो दर्दनाक मौत उनको दी। हालेलुया। लेकिन उस समय जब क्रूस पर थे, परमेश्वर के द्वारा परमेश्वर ने यीशु मसीह के हृदय को दुनिया को दिखाया। यीशु मसीह ने क्रूस पर परमेश्वर से दुहाई की, प्रार्थना की कि हे मेरे पिता इन्हें माफ कर, क्योंकि ये नहीं जानते ये क्या कर रहे हैं। हालेलुया। उस दिल को देखकर, उसके दिल को देखकर वो चोर परिवर्तित हो गया। उस चोर का परिवर्तन वो दिल था, वो परमेश्वर का संदेश था, उसकी प्रार्थना थी। उसने उस दिल को देखा, उसने उसके दिल की गहराई को देखा और उद्धार पाया और स्वर्ग का अधिकारी बन गया। दोस्तों, हमें अपने दिल से परमेश्वर से प्यार करना है। परमेश्वर हमारे दिल को देखता है। जब हम कलीसिया आते हैं तो वो देखता है कि हम किस नज़रिए से बैठे हुए हैं। जब हम कलीसिया में आकर उससे प्रार्थना करते हैं तो वो जानता है, वो देखता है, वो जानना चाहता है कि हम किस नज़रिए से क्या लेकर आए हैं, हमारे दिल में परमेश्वर के लिए क्या है, हम किस दिल से, हमारे हृदय में परमेश्वर के लिए क्या बोझ है, हमारे दिल में परमेश्वर के लिए क्या वचन है, हमारे दिल में परमेश्वर के लिए क्या प्यार है। वो उस प्यार को आपके दिल में देखना चाहता है और आपसे प्यार करता है। परमेश्वर आपके दिल को देखता है। इसलिए हम अपने दिल को साफ रखें, अपने दिल को परमेश्वर के योग्य बनाएं। दुनिया कहती है जो दिखता है उस पर विश्वास करो, लेकिन Bible कहती है जो नहीं दिखता उस पर विश्वास करो। हालेलुया। इसलिए आइए हम अपने दिल को पवित्र करके परमेश्वर के चरणों में जाएं। सभोपदेशक पाँच का एक कहता है कि जब तुम परमेश्वर के भवन में जाओ तो समीप जाओ, वचन के समीप जाओ, इस तरीके से जाओ कि तुम उस प्यार को प्राप्त कर सको जो प्यार परमेश्वर का है। क्योंकि अपने हृदय को खोलो और तुम्हारे हृदय में परमेश्वर बसेगा। उसको कहता है कि अपने हृदय का द्वार खोल ताकि मैं उस द्वार के द्वारा तेरे अंदर आऊंगा, तेरे हृदय के अंदर आऊंगा और तेरे साथ भोजन करूंगा। वो पिता, वो प्रभु, वो यीशु हमारे साथ है, वो यीशु हमारे साथ है और उसने हमें नया जीवन, जीवन दिया है। धन्यवाद पिता परमेश्वर सुबह के लिए, परमेश्वर तेरे आशीष के लिए, हर सुनने भाई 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 बहनों के लिए हम तेरा आशीष और सुख और चंगाई मांगते, धन्यवाद देते हैं। प्रार्थना आपने सुनी, कबूल की। आमीन, आमीन, आमीन।